सब्सक्राइब तीजे टेक्नेट इंडिया चानल को और बेल आइकन को दवाईए लेकर शुटो सब सब पहले देखने के लिए हम आपको इस बोस्ट में बताने जा रहे हैं इस तरह करे बचा स्मार्टफोन का इस्तमाल आज तेजी से बढ़ रहा है जहां एक तरफ तक्नीक हमारी जिंदिगी का हिस्सा बनती जा रही है दूसरी तरफ इससे जुड़ी खत्रे भी बढ़ते जा रही हैं क्या आप जानते ह हैं कि एलेक्टॉनिक आइटम्स में इस्तमाल होने वाली हितिमायन बैटरी हमारी सिर्थ के लिए बेहत खतरनाग साबित हैं अगर आप ज्यादा देर तक इससे लेस डिवाइसेस को चार्ज करते हैं तो इनमें गैस का उक्सरजन बढ़ जादा है आपको बता देंगी कोब आउट ऑक्साइड से बनी लीथियम वैटरी में एनजी डेंसिटी ज्यादा हो दी है चीन की सिंगुआ उनिवरसिटी और अमेरिका के इंस्टिटीट ओफ एंपीसी डिफेंस के शरुत करताओं ने एक ताज़ा अधियन में बताया है कि एक स्मार्ट फोन की बैटरी से कार अधियन के दौरान करीब 20,000 वैटरी को टेस्ट किया गया है इस दौरान यह पाया गया है कि अगर यह किसी बंग जगें पर हो और इनमें से लगादार कार्बन और नॉकसाइड जैसे गैस निकलती रही तो यह आपके लिए घातक साबित हो सकता है साथ ही ने शुजू करके कई देशों की सरकारें इलेक्ट्रानिक वाहनों से लेकर मोबाइल उप करनों के लिए लिए लिट्यम आयम बैटरियों को बड़ावाद दे रही है इसलिए यह जरूरी हो जाता है कि आम लोगों को उर्जा के इस द्रोग के पीछे के खत्रे के प्रती सचित किया शरूद करताओं ने इन बैटरियों को प्रयोग न करने का सुछाब दिया है आज कई देशों में मुबाइल फोन से लेकर एलेक्रिक कार में भी इन बैटरियों का इस्तमाल हो रहा है आम तोर पल्रीथी इन बैटरियों प्योग में भी ज्यादा आदी संते मुताबिक यह का विशय है कि यह तिमायन बैटरी से खतरनाक है इसके रुसाब और उसके उत्तम के बारे में अभी तक छो सथ्यान नहीं हुआ है कैसे बचे अगर फोन की बैटरी गण हो जाए तो इसे इस्तमाल न करें कभी भी फोन की बैटरी को फो चार्ज न करें सोते समय मोबाइल को चार्जिंग से हटा दें कभी कभी बैटरी को बार बार चार्ज न करें फोन के उरिजिनल चार्ज का ही इस्तमाल करें USB या डाटा बैंक से मोबाइल चार्ज करने से बचें